बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, टाइटल देख के तो आप लोग समझ ही गए होंगे आज की वीडियो में क्या है। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं आज आपसे आज का vlog शेयर करने वाली हूँ। तो आज का vlog स्टार्ट होता है ब्रेकफास्ट से। और फ्रेंड्स, आज काफ़ी ज़्यादा सर्दी भी है और मैंने ये वेलवेट की शर्ट पहनी हुई है, रेड एंड ब्लैक। तो हमने तो हीटर लगाना भी शुरू कर दिया है, तो अभी मैं आपको वो भी दिखाती हूँ। और सबसे पहले ब्रेकफास्ट कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, आज ब्रेकफास्ट में है ये रोटी, टर्निप विद स्पिनच और साथ में है एग। ये देखिए। और आज स्वीट में भी कुछ है और वो है ये। ये मैं बचपन में खाती थी। ये देखें, इसका नाम है चिकस और ये बहुत यमी होती है और इसके अंदर पीनट वगैरह भी होती हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा मज़े की है। तो चलिए अब ब्रेकफास्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे नेबर्स में से किसी ने भेजी थी हमारे घर शकरकंजी। ये देखें, ये है शकरकंजी। तो काफ़ी लोगों को तो इसको पता होगा और वैसे इसको इंग्लिश में कहते हैं स्वीट पोटैटोज़। तो चलें इस स्वीट पोटैटोज़ को टेस्ट करती हूँ, ये कैसे हैं। तो फ्रेंड्स, ये बिल्कुल अपने नाम की तरह ही है, स्वीट भी है और बिल्कुल पोटैटोज़ जैसा इसका टेस्ट आ रहा है। तो <laughs> इसका नाम तो इसमें बिल्कुल सूट कर रहा है, बट मुझे ये इतने कुछ ख़ास नहीं लगे, तो मैं तो ये नहीं खाऊंगी। मैंने तो बस टेस्ट करना था, तो मुझे तो कुछ ख़ास पसंद नहीं आए। तो चलिए अब मैं आपको ना अपना हीटर दिखाती हूँ। हमने हीटर भी क्योंकि लगाना शुरू कर दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये है हमारा हीटर और हमने अभी ये चला लिया हुआ है। और हमने तो सॉक्स वगैरह भी पहननी शुरू कर दी हैं क्योंकि ठंड भी ज़्यादा ही है और वैसे भी क्योंकि हम धूप में नहीं इतना बैठते हैं तो इसलिए हम हीटर लगा लेते होते हैं और सॉक्स वगैरह से ये सबसे तो कवर कर लेते होते हैं अपने आप को, ताकि कहीं ठंड ही ना लग जाए और फिर बीमार ना हो जाए, तो इसलिए। ये देखिए फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स ये देखें, अभी हो चुका है दोपहर का टाइम और पापा क्या ले आए हैं? साग। तो फ्रेंड्स साग आ चुका है। तो ये देखें कितना सारा साग है। तो अब हाफ मामा चॉप करेंगे तो हाफ मैं करूँगी। और ये देखें, यहाँ पे मैं करूँगी और यहाँ पे मामा करेंगी। तो इस सर्दी का ये पहला पहला साग है जो कि अब बनने लगा है हमारे घर में। तो वैसे सर्दी में, इस सर्दी में फ़र्स्ट टाइम बन रहा है और बाद में तो बनता ही रहता है। तो चलें अभी, क्योंकि इस सर्दी का पहला पहला साग है तो अभी सब बहुत एक्साइटेड है। तो चलें अभी इसको बनाने में भी तो काफ़ी टाइम लग जाना है क्योंकि आया ही अब है। तो चलें इसको फटाफट से बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखें साग बन चुका है और काफ़ी काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है। और ये देखिए मेरे हैंड ग्रीन हो चुके हैं और गंदे भी, ये देखें। और मैंने ये सारा मैंने खुद ही बनाया है। और ये वाला जो ब्लू वाली है ना बकेट, तो इसमें जो है ये मामा ने बनाया है। ये देखें, ये सारा मामा ने बनाया है और वो मैंने बनाया है। तो हम दोनों ये मिल के बनाया है। हम जब भी साग बनाते हैं उसमें स्पिनच ज़रूर डालते हैं। तो कुछ लोग तो कुछ और भी डालते हैं, वैसे हम स्पिनच डालते हैं। तो फ्रेंड्स साग बन चुका है और ये देखें ये अभी गरम गरम अभी अभी बना है। और साथ में है ये रोटी, ये अभी मामा खाने लगी हैं। तो वैसे फ्रेंड्स मैं सच कहूँ तो मुझे साग नहीं पसंद है इतना, मैं नहीं खाती हूँ और ज़ीशान को भी नहीं पसंद है इतना, मगर बाकी सब बहुत शौक से खाते हैं यहाँ पे। तो अब तो सर्दी है तो अब तो बनता ही रहना। तो <laughs> तो मैं तो अभी अपनी चीज़ मंगाने लगी और मैं तो चीज़ खाने लगी हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने चीज़ मंगवा ली है। तो ये देखें जो दूसरे वाले शॉपर थे वो अब बंद हो चुके हैं, वो अब नहीं आते और अब ये वाले आते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने लेज़ मंगवाई है, मसाला लेज़, और साथ में है सुपर क्लासिक। तो बाज़ार से तो शॉपर बंद हो चुके हैं, लेकिन कई कई जगह से शॉपर मिल जाते हैं जब चीज़ वगैरह लानी हो तो। तो friends I am so happy. ये देखिए हमारे नेबर्स में ही किसी की शादी थी और मेरी एक फ्रेंड थी उसके घर में थी। तो फ्रेंड्स ये देखें उन्होंने हमारे घर में मतलब शादी वाला चिकन का सालन, और आपको जिस तरह का पता है शादी वाले खाने तो कितने यमी होते हैं, कितने मज़े के होते हैं। और क्योंकि हम शादी वगैरह पे इतना जाते ही नहीं हैं, जा ही नहीं पाते, तो इसलिए हम तो इतने खुश हुए। ये देखें और क्योंकि मैंने तो लंच भी नहीं था किया तो हमने फिर फटाफट रोटियां बना ली। बाकी सब तो खा चुके थे, वो दोबारा शिफ्ट लगा रहे हैं और मैंने तो लंच भी नहीं था किया तो मैं तो अब खाने लगी हूँ।
तो फ्रेंड्स अभी बहुत ज़्यादा शाम का टाइम हो चुका है। तो फ्रेंड्स यही तो Mera aaj ka vlog। कैसा लगा आपको आज का vlog? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और फ्रेंड्स आप लोग जल्दी से जाएं मुझे इंस्टाग्राम पे, TikTok पे और snack video पे भी फॉलो कर लें। मैं यहाँ पे बहुत अच्छी सी रील्स अपलोड करती हूँ और मैं मेरी हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम, TikTok और snack video का लिंक दे रही हूँ। आप अभी के अभी जाएं, चेक करें और मुझे यहाँ पे फॉलो करें। तो फ्रेंड्स अब मैं मिलती हूँ आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.